कप्तान मैदान में पूरी टीम सक्रिय नतीजा दीवा शैडोल संभाग में दुनिया को देशत में डालने वाला कोरोना की एंट्री नहीं आपके साथ मैं जीशान जावे आप देख रहे हैं News Network Today हमारी टीम ने कोरोना लॉकडाउन वन की समिछा की रिजर्ड पहतर कप्तान की पहतर पारी टीम जा पहुची कप्तान के पास बातचीत करने आप भी सुनिये उन्होंने क्या कहा पूरे दुनिया में इस समय कोरोना ने कौडाम मचा रखा है पूरा दुनिया का कोई भी ऐसा कोना नहीं है जो कुरोना से ना प्रभावी तो लेकिन अगर बात की जाए भारत की वहां भी मद्र प्रधेश की खास तो और से विंद की तो यहां का जो भी प्रसास्निक आमला उसने इतनी महनत की बिंद में खास्तोर से रीवा संभाग सेडोल संभाग की अगर बात की जाए तो अभी तक एक भी पेशन्ट यहां पर नहीं पाया गया है इस समय हम मौजूद हैं रीवा कमिशनर डक्टर अशोक कुमार भारगोजी के साथ हम सीधे उनी से बात करेंगे कि किस तरीके के उन्होंने रणनीत बनाई थी जिसकी वज़े से कुरोना अभी तक यहां नहीं आ पाया सर्फ किस तरीके की रणनीत आपके थी कौरोना वाइरस एक वेश्विक महामारी है और इनने साजुनिक स्वास्त के लिए उसकी स्वरक्षा के लिए एक बहुत बड़ा अभी तक इस महामारी का किसी तरह का कोई इलाज कोई टीका उपलब नहीं है और एक मात इससे बचने का उपाई यही है कि कोरोना वाइरस की जो श्रंखला है उसे तोड़ा जाए और ये तभी सम्भव हो सकता है जब सब लोग अपने अपने घरों में रहे और स्वास्ति वह कामला है हमारे जो स्वास्त कर्मी हैं और इसके साथ साथ समाज सेवी हैं स्वयम सेवी संगिठन हैं धर्म गुरु हैं इन सब का सहयोग लेकर टीम भावना के साथ काम किया हमारे सभी जुलों की सीमाओं को हमने पूरी तरह से सेल किया बाहर से किसी का अंदर अपने घरों में रहे हमने उनके लिए आवशक जो वस्त्वे हैं उसकी आपुजती को सुनिश्चित करने के लिए एक अच्छी वेवस्था बनाई ऑनलाइन वेवस्थाएं जो हैं उपनब्द कराई गई और एक निश्चित अंतराल से किराने की दुकाने हैं सबजी है और साथ साथ दभाई की दुकाने हैं उन्नी भी हमने जो है ओपन किया लेकिन सामाजिक स्रक्षा दूरी को सुनिश्चित करते हुए दुकान के सामने किरानी की दुकान के सामने हमने गोल एक एक मीटर दूरी के घेरे बनाएं ताकि लोग जो है сосal डिस्टेंसिंग का, जो है तो खुल मिलाकर हमने सोशल मीडिया के माध्यम से आकाश्वाणी, रीवा और शैडोल पर लगबग दस मुलीट की वारता रिकार्ट करके उसे बार बार पूरे बहुत दूरस्त अंचलों तक उसे परसारित किया गया, लोगों को हमने चेतन किया, जागरू किया और लोगों में भी इस बात की चेतना है कि यती हम नियमों का पालन नहीं करेंगे, लॉक्डाउन के नियमों का पालन नहीं करेंगे, तो हम इस संखला को नहीं तोड़ पाएंगे, तो सभी के सहयोग से ये संभव हो पाया, रीवा स संभाग के तीनों जिलों में एक भी व्यक्ति कोरोना पाजिटुब नहीं पाया गया जो भी सस्पेक्टेट थे उनका हमने तुरंत मैडिकल स्क्रीनिंग की हमारे सभी चिकिसालियों में हमने कॉरंटाइन के लिए अलग लग बेट सुनिश्चित किये सैनिटाइजर, मास्क, N95 मास्क, PPE किट और जितनी भी जरूरी जो उपकरन है, सामान है उन सब की पर्याप्त, उपलब्दता, सुनिश्चित की हमारे डॉक्टर्स, हमारे स्वास्त करनी हैं, आमनवाडी कार करता, आश्वा कार करता, ये सब पूरी उर्जा के साथ भरे हुए इस दिसामी काम करते रहे, हमने बार-बार इस बात को निश्चित रूप से करने का प्रयास किया, कि कोरोना से हमको डरना नहीं है, वरन लडना है, हमारा मोटू, हमारा मिशल, कोरोना को हराना है, और इंसानियत को जिताना है, हमारे संभाग के सभी, जितने भी अधिकारी ह हैं SP हैं और जो इस दिवस्था से जड़े होगे प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से जितने भी संगठन है कर्मचारी अधिकारी सब लोगों ने मानगी प्रधान मंत्री जी और हमारे प्रदेश के मुख्य मंत्री जी की और से जो बार-बार आभान किया गया उन निर्देश पूरी तरह से उनका मेडिकल चेकप कराया उनके जो सस्पेक्टेट है उनके नमुनी लेकर हमने जांस के लिए फेजे वे सारी के सारी निगेटिव आये उन्हें 14 दिन के लिए हमने कॉरिंटाइन में रखा और आविशक्त जो व्यवस्ताय हो सकती हैं वे सब उपलब्द क तो कुन मिलाकर ये विंद शेतर के जर्मानर्स की जीत है यहां के जो हमारे कोरोना वारियर्स हैं उनकी जीत हैं उनके संकल्पिकी देरी की और साहस की जीत है हम फिर जो दूसरा चलण पर आरण हुआ है इसमें भी ठीक पहने चलण में जिस तरह से हमने काम किया था और देर से नियम है, सक्ति से हम पालन करेंगा और जिन लोगों ने लगडाउन के दोरान सक्ति से नियमों का पालन नहीं किया उनके वुरुद हमने F.I.R दर्ज कराई उनके वुरुद जो आपदा प्रबंदन अधिनियम है उसके तहर भी F.I.R की कारवाई करी है तो हमने सक्ति से भी काम लिया और उसी का ये नतीजा रहा कि हम इसमें सफल रहे काम याप रहे एक सवाल ये है कि लागडाउन होने के खतम होने पे जैसे कुछ जिलों में जो ग्रीम जोन में थे बीस तारिक से कुछ छूट भी देने का प्रावधान है आप लोगों की एक प्लानिंग है उस पर भी कुछ अगर अपने उड़ों की कुछ तयारी कर रखी हो तो हमाई दर्शकों को अभी कल बारत सरकार की और से निर्देश जारी होए है अभी बीस तारिक तक ये पूरी तरह से बहुती गहनता के साथ इसका परिक्षन किया जाएगा कि जिन जिलों में लागडाउन लागू किया गया है लागडाउन तो पूरे देश में लागू किया गया है लेकिन लागडाउन का पालन कितनी शिद्दत के साथ किया जा रहा है यदि पालन ठीक तरीके से किया जा रहा है किसी तरह कि कोई उसमें चूक नहीं है तो 20 अप्रेल के बाद अलग अलग तरह की रियायतें उसमें दी जाने की संभावना है और उसका सभी आज अखवार में भी आ गया है जितनी अभी फिलाहल जो है जो आवशक उबस्तु से समद्धी जो ट्रक या और जो ट्रांस्पोर्ट से समद्धी जो गाडियां है उनकी आवा गमन पर पूरी तरह से रोक नहीं है उनमें दो ड्राइवर और एक किलीनर जा सकता है सामाजी शुक्षा दूरी का पालन करते हुए यदि खाली ट्रक जा रहे हैं तो उन्हें नहीं रोका जाएगा यदि उसमें आवशक उबस्त्य हैं तो उन्हें भी नहीं रोका जाएगा तो बहुत सारी सुविधाएं जो रियायतें जो हैं बीस अप्रेल के बाद दी जाएंगी यह निर्बर करता है कि जो छेतर आपका है वो ग्रीन जोन में है या रेट जोन में है या औरेंज जोन में है जहां पर कॉरिंटाइन का एरिया है और जो बहुत होट स्पॉट है वहाँ पर संभवता है किसी तरह की छूट मिलबाना संभव नहीं है उसके हिसाब से हम अग्मी रणनीत बनाएंगे उनको छूट देंगे निश्चित रूप से कहा जा सकता है कप्तान अगर मैदान में हो तो बागी खिलाडी बहतर तरीके से खेलते हैं शायद इसी खेल भावना को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर अशोक कुमार भरगो जो ह आज रीवा संभाग और सेडोल संभाग में एक भी कोरोना पेशेंट नहीं पाया गया न्यूज नेट्वर्ट टूड़े के लिए मैं समीम सौदागर के साथ जावेद अंसारी कुशल रणनीती बहतर क्रियान वन नतीजा कोरोना जीरो में बोल आप भी घर पर रहिए आप है तो कल है आपके मेजबांजिशान जावेद को दीजे इजाज़त फिर मिलेंगे एक नई खबर के साथ नवस्कार झाल